शहर है दरबाद दबिरपुरा पोलिस टेशन हुदूद चंचल गुड़ा जेल में एक कैदी ने खुदकुशी कर ली अच्छल गुड़ा जेल में तेविस टारिक को रिमांड किया था आज सुबा खरी पांच बजे स्रीहरी ने पैरेक के बातरूम में अपनी लूंगी से फांसी लेकर खुदकुशी कर ली पुलिस की जानकारी के मताबिक इस से पहले श्रीहरी पर अपनी मा का कतल करने का इल्जाम है और सगे भाई को भी मारने की कोशिश की श्रीहरी पर पहले से ही तफा 302 और 307 का मुखदमा चल रहा था पहरहाल पुलिस ने लाश को पोस्ट माटम के लिए दवाखाना मुंतखिल कर दिया और एक मुखदमा दर्च करके इस मामले की तहकिखात शुरू कर दी मीर्चौक डिविजन के एसीपी ने मीडिया से मुकादिब होकर इस मामले की तमाम तफसिलात पया मीर्चौक डिविजन में दविरपुरा पोलिस स्टेशन के अंदर चंचलगोडा जेल चंचलगोडा जेल में एक व्यासुला स्रीहरी बोलके एक अक्यूजड चादरगट पोलिस स्टेशन से 23 एई मैने एक चोरी अटेम्ट केस में रिमांड हुआ अभी जेल में है उनुँ आज सुबे एरली अवर्स पांच बजे कु हमारकु जेल अधार्टिस से इनफर्मेशन मिला कम्प्लेंट मिला ये व्यासुला स्रीहरी 28 एर्स नेटिव आफ महभूब नगर नवाप कुंटा एरिया का इनु आज सुबे पांच बजे कु उन रहे सो बैरक में का वाश्रूम है वाश्रूम में इनु उनका लुंगी उससे उन्हों सेल्फ सुसेड कर दिये वह इंफर्मेशन हमारा कु कम्प्लेंट भी आये सो है इम्मिडेट हमारा दबिरपुरा पोलिस्ट चंचलगुडा जे विजिट करके केस्वी रिजिस्टर करें 71 बाई 18 अंडर सेक्शन 176 CRPC केस्वी रिजिस्टर करें हम पोस्ट्मार्टम के लिए उस्मानिया आस्पटल क्यो मार्चरूम देड़ बाड़ी शिफ्ट भी करें हम और ये डेड़ बाड़ी क्यों इंक्वेस्ट शेवपंच नाम एक्जिउटिव मेजिस्टर से करा रहे हम ये अक्यूस्ट इसकी पहले उनका मदर को भी मदर करें सो केस में नवापकुंटा पोलिस्टेशन से रिमांड हुयो सो है ये ही चिंचल गुडा में तीन मैने रहने के बाद बेल पे बाहर आके फिर चादरगट पोलिस्टेशन म एक चोरी केस अटेंट में फिर रिमांड हुआ ये रिमांड हुए सो टाइम पे आज सुबे इनो जेल में सुसाड़ कर गुए नवापकुंटा नवापकेटा नवापकेट स्वारी नवापकेट 302 307 उनका भाई को भी मदर करने को ट्राई करें मदर को मदर करें और इसी इसलिए 302 307 केस रिजिस्टर हुआ नवापकेट पोली स्केशन